Hard water की वजह से टैप में, शावर में, यूटेंसिल्स में स्टेन्स लग जा रहे हैं और वॉशिंग मशीन में, डिश वॉशर में, faucets में भी यही प्रॉब्लम्स हैं। एक और बड़ी समस्या है hair fall की, बच्चों में स्किन ड्राइनेस और इरिटेशन का प्रॉब्लम, ये सब hard water की वजह से। इस बंगलो में हमने इसके लिए ये Fully Automatic RO plant install किए हैं। इस मकान के मालिक जो हैं वो दोनों डॉक्टर्स हैं और उन्हें RO Plant की जो बेनिफिट्स हैं वो अच्छी तरह जानते हैं। पहले इन लोगों ने सॉफ्टनर प्लांट लगाया था, लेकिन पानी का हार्डनेस 600 पीपीएम से ज्यादा होने की वजह से सॉफ्टनर प्लांट ठीक से काम नहीं कर रहा था। इसकी वजह से इन्होंने RO Plant में इन्वेस्ट किया और RO Plant में इन्वेस्ट करना कितनी समझदारी की बात है ये लोग अच्छी तरह जानते हैं। और इस तरह हमें ये ऑर्डर मिला। One point of source of water है बोर वाटर, जिसे हमने लॉक करके उसे डाइवर्ट करके हमने अपने इस रॉ वाटर टैंक में उसे सप्लाई किया है। सम्प में कुएं का पानी भी गिर रहा है और मेट्रो वाटर भी गिर रहा है। इसे हम लॉक करके डाइवर्ट करके रॉ वाटर टैंक तक पहुंचा रहे हैं। इनके घर का जो भी वाटर सप्लाई है वो इसी टैंक में आके जमा होता है। यही रॉ वाटर टैंक जो है ये RO Plant के लिए काम कर रहा है। इस टंकी का कैपेसिटी है 1000 लीटर्स और कस्टमर ने दो ऐसे टैंक लगा रखा है, यानी कि 2000 लीटर। RO Plant के लिए बहुत ज्यादा पानी की जरूरत पड़ती है, इसीलिए इन लोगों ने इंटरकनेक्ट किया है। पहला टैंक भरते ही दूसरा टैंक जो है वो भरना चालू हो जाएगा। यही पानी जो है RO Plant तक पहुंचती है। दोनों टैंक का लाइन जोड़कर इस लाइन को RO Plant तक हमने रन किया है। इस शेड के नीचे ही हमने अपना RO Plant इंस्टॉल किए हैं उन लोगों के लिए। यही जो है हमारा Fully Automatic reverse osmosis plant है, जो कि 500 LPH है और 2000 LPD। यहाँ अगर आप देखेंगे जो ऊपर से रॉ वाटर आ रहा है वो इस लाइन के जरिए यहाँ तक पहुंच रहा है और यहाँ इस हाफ एचपी मोटर के जरिए प्रेशराइज होके इस प्री फिल्ट्रेशन सिस्टम तक पानी पहुंच रहा है। इस प्री फिल्ट्रेशन सिस्टम से गुजरने के बाद 100 माइक्रॉन्स तक सेडिमेंट्स रिमूव होके ये 5 माइक्रॉन और 1 माइक्रॉन दो फिल्ट्रेशन सिस्टम हमने लगाया है और पानी High-Pressure Pump तक पहुंचता है। इसी High-Pressure Pump में पानी जो है वो प्रोसेस होता है। इस प्रेशर की वजह से ये जो पीछे आप देख रहे हैं ये दो मेम्ब्रेन सिस्टम तक पानी पहुंचता है। इस प्रोसेस में पानी में जो नमक है या फिर टीडीएस है वो अलग हो जाता है। नमक अलग होने के बाद पानी जो है वो दो भागों में बट जा रहा है और ये जो प्योर वाटर जो है वो इस लाइन के जरिए ऑलरेडी एग्जिस्टिंग उनका जो ट्रीटेड वाटर टैंक लाइन है उसके साथ जुड़ जाता है। इसके अलावा उन लोगों ने क्या किया है कि वेस्ट वाटर के लिए एक अलग सा लाइन उन लोगों ने ऑलरेडी बना रखा है। यही वो वेस्ट वाटर लाइन है। इस पानी को वेस्ट किए बगैर उन लोगों ने इस पानी को फर्श साफ करने के लिए या फिर टेरेस साफ करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और मजे की बात यह है कि इस लाइन को वो टेरेस तक ले गए हैं और वेस्ट वाटर स्टोर करने के लिए अलग सा ये वेस्ट वाटर लाइन जो है इस लाइन के जरिए टेरेस में ये वेस्ट वाटर टैंक तक पहुंचती है। ये दोनों जो है ये वेस्ट वाटर टैंक है। यही है वेस्ट वाटर। इसमें दो गुना ज्यादा नमक होगा। जो पानी का टीडीएस है उससे दो गुना ज्यादा यहाँ होगा। ये दोनों टैंक जो है ये वेस्ट वाटर टैंक है। ये टेरेस या कार पार्किंग साफ करने के लिए इस्तेमाल होता है। इन दोनों टंकियों में सॉल्ट फ्री वाटर स्टोर हो रहा है। ये जो वाल्व जो देख रहे हैं ये वेस्ट वाटर जो ऊपर पहुंचने से रोकने के लिए इसे हम क्लोज कर सकते हैं। उसके बाद इस वाल्व को अगर हम ओपन कर देंगे तो पानी जो है, वेस्ट वाटर जो है वो नीचे ड्रेन तक पहुंच जाएगी। ये सिस्टम भी कस्टमर पहले से ही बना चुके हैं। और ट्रीटेड वाटर का जो क्वालिटी जो है वो उसमें टीडीएस नहीं होगा, सॉल्ट नहीं होगा और बहुत ही सॉफ्ट होगा और रिजल्ट्स बहुत बढ़िया होंगे। कस्टमर जो है वो बहुत ही हैप्पी हैं। Thank you.